स्वक्षता ही सेवा का संदेश देने शनिवार सुबै नागपुर रेल मंडल के रेटायड रेल कर्मियों ने रेली निकाल कर लोगों को स्वक्षता का संदेश देते हुए जागरुक किया रेल मुख्याले की निर्दिश पर शुरू हुए स्वक्षता पकवाडा आमला रेल्वे जंक्सन से शुरू किया गया जिसमें रेल कर्मियों ने महात्मा गांधी बनकर चलती ट्रेन में लोगों को स्वक्षता की प्रती जागरुक किया और बैतुल स्टेशन पहुचे बैतुल से हमारे संबादाता अमित पवार ने बताय कि आमला रेल्वे जंक्सन से शुरू ही स्वक्षता रेली में नागपूर रेल मंडल के सेंगलो रिटायट रेल करिमयों ने रेली निकाली और नागपूर से बैतुल आने वाली तक्षण एक्षवरत में यात्रियों को सवक्षिता का संदेज देते हुए बेदोल रेल वे सटेशन पहुँचे जहां पूरे स्टेशन परिशर में साफ सपाई की गई और यातरियों को ट्रेन को साफ एमम सवक्ष मनाय रखने का संदेज भी दिया आपको बता देगी भारती रेल में सक्षिता पक्वाडा चल रहा है जो कि 15 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलेगा जिसमें रेल कर्मचारी हर दिन अलगलग गति विदियों से रेल यात्रियों को संदेज दे रहा है अब देखने बाली बात यह होगी कि भारती रेल जो यात्रियों से खचाखच बरी रहती है जिसमें सास लेना भी मुश्किल होता है ऐसी स्थिति में यात्री रेल को कितना सुख्च रखपाते हैं आए हैं और ताकि गंदेगी ना होगी अभी आज क्या करक्रम करेंगा है सर आज हमारा सरुपत्रम आमला से स्टार्ट हुआ आमला में हमने रेल्वे कॉलोनी में यह संदेज दिया और हमारे साथ सेवा निवत रेल्वे करमिशारियों का संगटन है जिसके अज्यक्ष स्री रामप्रसाद जी है फिर हमने अपने एसस आमला के मिस्रा जी और बैतुल के एसस स्री पालिवाल साहब के सहयोग से आमला और बैतुल में इसका एक संदेज देने की एक रैली निकाली है सर इसका रिस्पॉंस तो बहुत अच्छा है मिल रहा और हमारा भी यही संदेज है कि अगर हम सच रहेंगे तब ही हम सच रहेंगे और भारती रेल में यात्रियों की एहम भूमिका होती है इसलिए यह सहयोग हम यात्रियों से चाहते हैं कि वे हमें यह 15 दिन नहीं पूरे वर्स बर पूरे जिंदेगी बर हमें इस सहयोग को देते हैं सब यह रेले वोट से सरकुलर है वैसे तो ओल इंडिया पे है लेकिन रेले में यह पक्वाड़ा मनाया जा रहा है और उसी सोरुप में नाकपर डुविजन से जो हमारे रिटार्ड फेडरेशन है उसके तुरू हमने यह कारे का मामला से शुरू किया और अभी 21 डावल से बैतुल पहुंचे हैं क्या अभियान है सर अभियान है जो पूरे भारत वर्ष में चलाया जा रहा है अभी कुछ दिन पहले अठ्रा तारिक को रेले बोट के चेयर्मेन और जो ऑफिशेल्स हैं उन्होंने भी दिल्ली में बहुत अच्छा प्रोगाम किया और यही संदेश लेके पूरा इंडिया में रेलवे सोच्छता का संदेश देना चाह रही है कि हम सच रहेंगे दुनिया सच रहेंगे अगर हम ही सच नहीं रहेंगे तो दूसरों को कुछ यह नहीं कर सकते तो उसी कारेक्रम को लेके ए-a-r-r-f जो रिटाइड प्रेशन है उसमें हमारे रिटाइड लोग भी है पूरे की पूरे डिटाइड लोग है वो यह संदेश देने निकले है जो साट साल से एसी ब्यासी चारण को साल चक्के के लोग हैं साथ में जो यह संदेश देने के लिए आ गया आए है अभी कहार टाहा दिया तरक्रा स्टेशन वे आम ला वे हुआ है हम लाग चाहा लुह गाड़ी में गारी में लोगों को संधाते हुए अभी तो ट्वेटि नवनon में भी इड हुआ है और और दचल ठीम है और कुनछी गाड़ी मेलें कि उपताने वह तीडिए बातल x झाल झाल